जितना मैं वहाँ से थोड़ा सा नाराज़ होकर आया था ना, मेरा उतना ही गुस्सा जो है ना ये खा के ख़त्म हो गया भाई।
हम्म।
स्वागत है जी आप सबका Chatora Point के एक और नई वीडियो में।
भाई आज हम करने वाले हैं गुजराती नाश्ता और ये हम लेकर आए Delhi Gujarati Samaj Civil Lines से।
भाई गए तो जो है ना हम वहाँ पे वीडियो शूट करने थे, हमने भी सोचा कि कुछ जो है ना आपके लिए बाहर की वीडियो लेकर आए, लेकिन भाई वहाँ पे जो है ना उन्होंने वीडियो शूट करने से हमें बिल्कुल क्लियर मना कर दिया, तो भाई हम जो है ना वहाँ पे वीडियो शूट नहीं कर पाए। तो नाश्ते में क्या क्या चीज़ें थी, क्योंकि हम ब्रेकफास्ट टाइम पे गए तो सात आठ चीज़ें थी, वो हम सारी की सारी जो है ना आपको दिखाने के लिए लेकर आ गए हैं।
बाकी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
और भाई जो है ना चीज़ों का प्राइस जो मैं आपको बताऊंगा ना तो वो
प्राइस काफ़ी अच्छा रीजनेबल है, बाकी टेस्ट हम फर्स्ट टाइम ट्राई करने वाले हैं।
बिल्कुल जी, और बहुत सारी चीज़ें हैं, आप देखते जाओ। ये तो कुछ उन्होंने अपनी चटनियाँ वगैरह दी हैं, ये भी है, ये भी है, बहुत सारी चीज़ें।
हम्म।
और अगर आप फेसबुक पे हमारी वीडियो देख रहे हो तो भाई पेज को फॉलो कर लेना, और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया ना भाई तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो। अब ये सारी चीज़ें जो है ना पहले प्लेट में सेट कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं कि हम क्या-क्या लेकर आए हैं। फूड देख के और इसकी लुक देख के भाई मैं कह रहा हूँ दिल खुश हो गया।
कमाल का फूड है भाई।
अब आपको जो है ना एक एक करके दिखाते हैं कि हम लेके क्या क्या आए हैं। तो भाई आज का हमारा ये होने वाला है जी गुजराती नाश्ता। सबसे पहले आप देखो जी ये है जी फाफड़ा, और भाई हमने जो है ना प्लेट वही ली है जो वहाँ पे भी जो है ना ये इन्हीं प्लेटों में सर्व करते हैं।
और क्वांटिटी काफ़ी सही है प्राइस के अकॉर्डिंग।
और
प्राइस भी अभी हम आपको सारों का बताएंगे
भाई बिल्कुल, और आप ये देखो यार क्या फ्रेश है ना, डेली भाई कम से कम मेरे ख्याल से वहाँ पे 600-700 लोगों के लिए तैयार होता है।
आराम से। और साथ में जी हमारे पास कड़ी,
और आप इसकी लुक देखो, क्या इसके अंदर कड़ी पत्ता डला हुआ है, राई वगैरह डली हुई है, बहुत ही अच्छी है, और इसकी खुशबू ना बहुत कमाल की आ रही है। और जी साथ में हमारे पास है जी थेपला, और ये हमें मिले हैं एक, दो, तीन और चार पीस मिले हैं। प्राइस मैं आपको बाद में बताऊंगा, बाकी आप इसकी लुक देख लो।
छोटे छोटे से और काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं भाई।
और बहुत पतले हैं यार, और आप इसमें मसाले देखो कितने सारे डले हुए हैं, ये तो टेस्ट करने में पता चलेगा।
हम्म।
बाकी बाकी बहुत अच्छा है यार।
सही में लुक वाइज तो फूड भाई कमाल का लग रहा है और साथ में जी हमारे पास जलेबी।
और आप जलेबी देखो यार, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं ना अपने आप को रोक नहीं पा रहा इसको खाने के लिए, ये इतनी ज़्यादा अच्छी लग रही है और लुक भी डिफरेंट है, है ना, थोड़ा सा ऑरेंज थोड़ा सा येलो शेड आ रही है।
सही में। डिफरेंट है। हम्म और साथ में जी हमारे पास गाठिया।
ये गाठिया मिले जी हमारे, इनका पूरा नाम मुझे नहीं अभी समझ में आ रहा, लेकिन गाठिया लिखा हुआ है। और ये भी यार बहुत ही फ्रेश, और यार देख पंकज बहुत ही सॉफ्ट है, नहीं तो हमारे यहाँ पे दिल्ली में कितने कड़क मिलते हैं ना, बहुत सॉफ्ट है जी, मज़ा आ गया।
कितने सॉफ्ट हैं। हम्म टाइट मिलते हैं हाँ।
और जी इसके साथ हमें मिला है जी, ये है हमारा पोहा।
पोहा।
भाई पोहा भी देख लो, राई वगैरह काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है। अच्छा साथ में नींबू दिया है डालने के लिए, बहुत बढ़िया जी।
नींबू हाँ।
और ये भी बहुत अच्छा है यार, क्वांटिटी देख लो काफ़ी सही दी हुई है,
और प्रॉपर सेवियां वगैरह पीनट्स वगैरह सब कुछ डला हुआ है।
काफ़ी कुछ डला हुआ है यार, है ना।
हम्म।
ये तो मेरे को नज़र ही नहीं आए थे कि इसमें सेविया भी है,
वो ऊपर ऊपर डाले थे ना पलटने में नीचे चले गए।
हाँ मटर भी है, और भी जो है ये राई वगैरह का तड़का काफ़ी अच्छा लगा हुआ है। अब इधर आ जाओ जी, ये है हमारा खमन।
खमन भाई ये दिल्ली में नहीं मिलता मेरे ख्याल से।
हाँ ये बहुत मुश्किल है भाई दिल्ली में मिलना, मेरे ख्याल से शायद कोई बड़ी शॉप पे मिलता हो तो मुझे पता नहीं।
हाँ हमने नहीं देखा कहीं पे भी।
बाकी बाकी यार इसको देखो यार आप, क्या बढ़िया लग रहा है, राई के दाने ना इतने अच्छे लग रहे हैं।
सही में।
और इसका भी प्राइस हम आपको बाद में बताएंगे।
और ये जी हमारे पास साथ में ढोकला।
ढोकला, और ये भी भाई बहुत ही फ्रेश है। ये देखो यार आप, क्या जालीदार है ना, एकदम बिल्कुल ऐसी जाली कितनी अच्छी नज़र आ रही है इसमें।
हम्म। बढ़िया लग रहा है।
और इसमें भी वही सेम राई वगैरह का तड़का लगा हुआ है जी।
हम्म। और साथ में जी हमारे पास गोटा। हम्म।
अब ये क्या चीज़ है हमें नहीं समझ में आ रहा। बाकी जो इसमें धनिया वगैरह नज़र आ ही रहा है, ब्रेक करके देखते हैं जी ये कैसा है। अच्छा मेरे ख्याल से ना ये कोई,
ये बेसन का वो होता है ना पकौड़े वगैरह कुछ उस तरीके से है।
हाँ कुछ वैसा ही लग रहा है। बाकी इसके साथ में जी हमें ये चटनियाँ भी मिली हैं, ये तो मेरे ख्याल से कुछ
मीठी चटनी लाल वाली ये खट्टी चटनी और साथ में मिलेंगी मिर्चें।
ये मिर्चें मिले जी। और ये वाली चटनी ना पंकज थोड़ी थोड़ी सी वो इमली टाइप की नहीं लग रही है।
हम्म बाकी लुक वाइज अगर आप लुक देखो तो भाई सारी की सारी चीज़ें एकदम कमाल की लग रही हैं।
और साथ में जी हमने अपने घर की बनी हुई चाय भी ले ली है जी, क्योंकि इन सब चीज़ों के साथ जो है ना चाय की बहुत ज़रूरत है।
हम्म।
और आप हमें कमेंट करके बताना कि आपको इनकी लुक कैसी लग रही है। अब जो जो चीज़ टेस्ट करेंगे ना आपको साथ के साथ उसका प्राइस भी बताते रहेंगे। तो ये अब बारी जी इनको टेस्ट करने की, और हम जो है ना स्टार्ट बिल्कुल ऐसे कर रहे हैं जैसे वो हमने हमेशा तारक मेहता में देखा ना जेठालाल को फाफड़ा और जलेबी।
फाफड़ा और जलेबी खाते हुए।
और इन दोनों का मैं आपको प्राइस बता दूं भाई, इन दोनों का प्राइस है चालीस रुपये, ये भी चालीस रुपये, जलेबी भी चालीस रुपये।
हम्म। और जलेबी भी चालीस रुपए।
तो एक बाइट इसकी लेते हैं, एक जलेबी लेते हैं। करें टेस्ट।
ठीक है चल। हम्म।
भाई साहब बहुत कमाल का कॉम्बिनेशन है, मज़ा आ गया। मैं हाँ
ये सॉफ्ट बहुत है और उसको भाई जलेबी ज़बरदस्त बनी हुई है।
ज़बरदस्त जलेबी जो है ना क्रंची है, बाइट लेने में मज़ा आ रहा है।
हम्म।
और भाई ये फाफड़ा जो है ना इतना ज़्यादा नरम है, ये मुंह में जाते ही घुल गया यार।
और ना दिल्ली में कई नमकीन वाली शॉप में आजकल फाफड़ा मिल रहा है, मगर वो बहुत टाइट है।
बहुत टाइट मिलता है,
हम्म ये इतना सॉफ्ट है कि किसी के दांत ना भी हो ना बुजुर्ग के, वो भी खा सकता है बड़े आराम से।
वो भी खा सकता है बहुत आराम से।
हम्म।
और जलेबी यार क्या मज़ा आ गया भाई।
और अब एक कड़ी के साथ भी ट्राई करते हैं। हमने कई वीडियो में देखा है वहाँ पे गुजरात वगैरह में फाफड़ा के साथ जले ये कड़ी भी खाते हैं लोग।
हम्म कढ़ी भी खाते हैं। और कढ़ी भाई ये ना कॉम्बिनेशन में साथ में फ्री मिली है, उसके कोई चार्जेस नहीं है।
हम्म। नहीं है।
तो मैं ये ले लेता हूँ यार, ये खाऊं कैसे, इसके ऊपर कढ़ी।
ये ऐसे नहीं, लोग ऐसे डाल के खाते हैं।
चल ठीक है लेते हैं ऐसे। हल्की सी ये हमने कढ़ी भी ले ली है और करी टेस्ट।
हम्म।
हम्म ये तो और भी ज़्यादा स्वाद है यार, मज़ा आ गया
<laughs> मज़ेदार। जलेबी से भी ज़्यादा स्वाद लग रहा है ये वाला कॉम्बिनेशन तो।
वाकई में, मज़ा आ गया भाई।
कड़ी बहुत स्वाद है।
कढ़ी बहुत स्वाद है, वाकई में बहुत स्वाद है। जितना मैं वहाँ से थोड़ा सा नाराज़ होकर आया था ना, मेरा उतना ही गुस्सा जो है ना ये खा के ख़त्म हो गया भाई।
हम्म।
बहुत मज़ेदार है यार खाना वाकई में। अभी तो तीन चीज़ें ही हमने ट्राई करी हैं, कमाल का।
कमाल का कॉम्बिनेशन है भाई, मज़ा आ गया।
मेरे को तो ये भी कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया लगा। लेकिन जिनको नमकीन खाना पसंद है, मीठा अवॉइड करते हैं, उनके लिए भाई ये कढ़ी के साथ बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है।
हाँ। सही में।
और जी अब नेक्स्ट बारी है थेपले की, और ये हमें चार पीस मिले हैं। अब ना हमें इसके बारे में नहीं पता कि ये हमें कढ़ी के साथ खाना है या ये हरी मिर्च के साथ खाना है, तो हम दोनों चीज़ों के साथ ना ट्राई करेंगे।
या मिर्च के साथ खाना है। हम्म।
और मैं आपको इसका प्राइस बता दूं, ये चार थेपले जो है ना हमारे पच्चीस रुपये के आए हैं भाई।
सही है भाई।
प्राइस तो बहुत रीजनेबल है यार। तो पहले थोड़ी सी है ना एक बाइट ऐसे मिर्च के साथ खा के देखे, मुझे लगता है कढ़ी ना फिर भी लगा ही लेते हैं पंकज।
चल। पहले ऐसे ट्राई करते हैं एक बार।
चल ऐसे करते हैं। बहुत मसालेदार है,
टेस्टी है, मतलब इसके अंदर ही फ्लेवर्स बहुत अच्छे आ रहे हैं।
इसके अंदर ही ना फ्लेवर बहुत सारे हैं। आप रूखा इसको खाओगे ना तो भी बहुत मज़ेदार है।
हम्म।
और मिर्च ना थोड़ी तीखी है, है ना।
तीखी है हाँ। अब एक बार कड़ी के साथ भी ट्राई करते हैं।
अब कढ़ी के साथ ट्राई करते हैं। कढ़ी तो स्वाद है यार वैसे भी। अच्छा अब जो है ना थेपला ज़्यादा मसालेदार लग रहा है, कढ़ी हल्की हल्की सी मीठी लग रही है, है ना।
हम्म और इसमें थोड़ी थोड़ी सी मिठास आ रही है हाँ। हम्म।
पहले नहीं पता चल रहा था,
पहले उसके साथ नमकीन के साथ बिल्कुल पता नहीं चला।
अब पता चल रहा है कि कढ़ी जो है ना वो हल्की हल्की सी मीठी है। तो थेपला जो है ये ज़्यादा करारा है यार, मसालेदार है।
हाँ तीखा है, मसालेदार है।
मुझे तो मिर्च के साथ भी अच्छा लग रहा है। और I think ना ये ना ऐसी चीज़ है जो सिर्फ आप चाय के साथ भी खाओगे ना तो भी बहुत टेस्टी लगेगा यार।
तो भी टेस्टी लगेगा।
और हमारे पास चाय भी है भाई, तो उसके साथ भी ट्राई कर लेते हैं।
मज़ेदार। ये रूखा ना चाय के साथ भी मिल जाए तो मज़ा आ जाए। अब बारी है जी पोहे को टेस्ट करने की, और मैं आपको इसका भी प्राइस बता दूं भाई, इसका प्राइस है ट्वेंटी फाइव रुपीज़। पच्चीस रुपये में ये प्लेट मेरे ख्याल से सही है पंकज।
सही है, मगर पोहा ऐसी चीज़ें दिल्ली में इजीली मिल जाता है कई जगह पे।
करे टेस्ट।
हाँ।
ये इतना ज़्यादा
वाह नहीं लगा।
वाह नहीं लगा। हाँ लेकिन ये भी जो है ना सिर्फ नमकीन नहीं है, इसके अंदर भी हल्का सा मीठापन है यार।
हम्म। हम्म। हमारे यहाँ पे जो मिलता है ना उसके अंदर अनियन वगैरह कई चीज़ें जो streetfood में पोहा बेच रहे हैं उसके अंदर तो बहुत कुछ डाल देते हैं।
हाँ उसके अंदर काफ़ी कुछ डाल देते हैं। ये सिर्फ पोहा है, इसके अंदर हल्का सा मटर का फ्लेवर आ रहा है, ये हल्का सा मीठा मीठा है।
अच्छा एक चीज़ है कि मैंने एक बार कमेंट में पढ़ा था कि कोई कह रहा था कि वो इंदौरी पोहा है, हो सकता है गुजरात में इसी तरीके का मिलता हो, बाकी आप कमेंट करके बताना भाई।
अच्छा, ये हल्का हल्का सा मीठा मीठा सा है।
हम्म।
और भाई अब बारी है जी खमन की और ढोकले की, तो मैं आपको बता दूं इन दोनों का जो प्राइस है ना वो पच्चीस रुपये, पच्चीस रुपये और पच्चीस रुपये।
सही है।
करे टेस्ट?
हम्म।
चलो जी
ढोकला तो हमने भी बहुत बार खा रखा है, हर मिठाई की दुकान में मिल जाता है दिल्ली में, ये रेयर है।
करें।
हम्म। बढ़िया है, सॉफ्ट है।
बहुत सॉफ्ट है, बहुत मज़ेदार है।
हम्म।
I think इसके साथ जो ये हमें चटनियाँ मिली हुई है ना वो लगा के देखते हैं।
वो लगाएंगे तो और टेस्ट बढ़ेगा।
ये है थोड़ी सी, ये कौन सी चटनी है तो करने पे पता चलेगा। ये ले तू भी लगा के देख ले। करें। इमली की चटनी है ना,
इमली की चटनी मगर बहुत ज़्यादा खट्टी वाली नहीं है, उसमें भी मेरे को मिठास आई है।
खट्टी वाली नहीं है, उसमें भी हल्की हल्की सी मिठास है।
हाँ।
आप ट्राई करते हैं जी ये ढोकला, इसका भी प्राइस जो है जी पच्चीस रुपये है। ये बहुत सॉफ्ट है यार। और पंकज इसके साथ ना ये मेरे ख्याल से मिर्च इनके साथ है, क्योंकि यहाँ पे भी तो ढोकले के साथ मिर्च मिलती है।
हम्म, खाते हैं। ढोकले में मिर्च होती है मगर ना टेस्ट डिफरेंट है बहुत।
बहुत डिफरेंट है, जो हमारे दिल्ली में जिस तरीके का ढोकला मिलता है ना उससे बहुत अलग है यार।
हम्म। एक तो वहाँ पे हमारे को यहाँ पे जो मिलता है उसके अंदर चाशनी भी डली होती है, इसमें चाशनी नहीं है बिल्कुल भी।
हम्म हाँ, और उसके बावजूद बहुत सॉफ्ट है और बहुत बढ़िया है।
हम्म।
अब ये करें गाठिया, इसका प्राइस है जी चालीस रुपये।
हाँ।
करें टेस्ट।
कर हाँ। ओहो,
हम्म यार ये क्या बना रहे हैं यार,
ऐसा गाठिया नहीं खाया कभी,
बहुत सॉफ्ट है।
बिल्कुल ही मक्खन है ये तो।
हम्म मज़ा आ गया यार।
ये तो ऐसे लग रहा है रुई हो जैसे, देखिए ये तो प्रेस करने में ये देख हो गया।
हाँ बहुत सॉफ्ट है। मतलब हमारे यहाँ दिल्ली में कितना हार्ड मिलता है, और कई बार हम घर पे भी बनाते हैं तो इतना सॉफ्ट नहीं बना पाते हैं ना।
हम्म। बहुत बढ़िया है।
ये बहुत सॉफ्ट है ये तो ना, जैसे जिनके भी बुजुर्गों के दांत वगैरह नहीं है वो भी चाय वगैरह के साथ ना बहुत ईजिली खा लेंगे।
वहाँ से पैक करवा के ले आओ ये और ये दोनों चीज़ें।
इसका प्राइस मैंने अभी बताया, इसका प्राइस है चालीस रुपये। तो भाई प्राइस के हिसाब से ना मुझे हर चीज़ बहुत कमाल की लग रही है। क्या रह गया?
गोटा।
गोटा रह गया जी, तो उसको भी ट्राई कर लेते हैं।
हम्म।
पहले थोड़े से ना चाय पी लो यार। और ये लास्ट हमारा रह गया है जी गोटा, इसका प्राइस है तीस रुपये। और मैंने चटनियाँ ना थोड़ी सी पास कर दी है पंकज के लिए, कि वो भी जो है ना आराम से टेस्ट कर सके।
और तीस रुपए के आए जी पाँच पीस।
तीस रुपए के पाँच पीस करें पहले ऐसे ही।
ऐसे ट्राई करते हैं।
चलो, क्या खाना ना एक से एक नरम है, बहुत सॉफ्ट है, मुंह में जाते घुल जाता है।
बहुत कम माल का भाई। हम्म।
ये हल्का सा ड्राई लगा है, लेकिन इसके अंदर ना सबसे ज़्यादा जो टेस्ट आया है वो आया है सौंफ का, हरी सौंफ।
अब चटनी के साथ एक बार ट्राई करते हैं।
हम्म कौन सी वाली?
ये लगाते हैं खट्टी वाली। अब और ज़्यादा स्वाद लग रहा है।
और नरम हो गया और टेस्टी भी हो गया, मज़ा आ गया बंगा नाश्ता करके।
हम्म। भाई हमारा ओवरऑल एक्सपीरियंस तो भाई कमाल का है, मज़ेदार।
बाकी हमने जो आपको नाम बताया उस नाम से अगर आप जब सर्च करोगे ना तो आपको गूगल मैप मिल जाएगा। नाश्ता जो है ना सुबह छः साढ़े छः बजे से स्टार्ट हो जाता है और साढ़े दस बजे तक ये सारी चीज़ें आपको सुबह मॉर्निंग में मिल जाएंगी, तो आप वहाँ से ला के टेस्ट कर सकते हो।
हम्म। मिल जाएँगी।
हमें अगर वहाँ से वीडियो शूट की परमिशन मिल गई, अगर कोई गुजराती भाई देख रहा है तो भाई परमिशन दिलवाओ, लोगों को पता चलना चाहिए कि कहाँ पर कितना अच्छा खाना मिल रहा है।
हम्म। क्योंकि बहुत बढ़िया खाना है रीजनेबल प्राइस में और काफ़ी लोगों को पता चलेगा तो भाई वहाँ पे लोग और भी जा सकेंगे।
बिल्कुल, इस वीडियो को दोस्तों यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए भाई बाय बाय।
Bye bye.